Good morning dear students, welcome to SHREE B.L. MEMORIAL ACADEMY online platform. हमने प्रीवियस क्लास में इसका पार्ट फर्स्ट किया था पीपल अराउंड अस का, अब इसका सेकंड पार्ट कंटिन्यू करने जा रहे हैं। Let's find out. In the box given below names of some other helping people are given, correlate them with their work. Electrician, green grocer, mason, carpenter और ब्लैक स्मिथ। सबसे पहले देखो ये पिक दी हुई है किसकी है, ग्रीन ग्रोसर। इसके अंदर आपको क्या लिखना है, ग्रीन ग्रोसर। ग्रीन ग्रोसर किसको बोलते हैं, जो सब्जी बेचता है उनको क्या बोलते हैं, green grocer. G R double E N G R O C E R. यहाँ आएगा ग्रीन और यहाँ आएगा ग्रोसर। फिर सेकंड पिक देखो किसकी दी हुई है, मैसन। मैसन किसको बोलते हैं, मजदूर को। M A S O N, M A S O N, यहाँ पे ये पिक, यहाँ पे ये स्पेलिंग आएगी। फिर थर्ड दी हुई है देखो क्या, इलेक्ट्रिशियन। ये क्या कर रहा है, लाइट का काम कर रहा है, तो यहाँ क्या आएगा, electrician. E L E C T R A C I A N, यहाँ आएगा इलेक्ट्रिशियन। फिर नंबर फोर्थ देखो, फोर्थ में क्या आएगा, कारपेंटर। फिर फिफ्थ में आएगा ब्लैक स्मिथ, क्या आएगा, ब्लैक स्मिथ। और सिक्स में आएगा grocer. You must have realise that these all people make our life easier. आपने महसूस किया होगा कि ये सभी लोग हमारे जीवन को क्या बनाते हैं, ईजियर। ईजियर का अर्थ होता है आसान बनाते हैं। क्या करते हैं ये हमारे जीवन को क्या बनाते हैं, आसान बनाते हैं। We call them community helper. हम उन्हें क्या बोलते हैं, इनको हम उन्हें सामुदायिक सहायक कहते हैं, community helper. We clean our house only but a sweeper cleans the whole neighbourhood, he she does a great work. अपन हम होते हैं वो क्या करते हैं, सिर्फ हाउस को क्लीन करते हैं। क्या करते हैं, अपने घर को साफ करते हैं, हम अपना घर साफ करते हैं। लेकिन स्वीपर होता है, स्वीपर होता है वो क्या करता है, अपने पूरे मोहल्ले की सफाई करता है और अच्छा काम करता है। Actually no work is small. Actually दरअसल ये कोई छोटा काम नहीं है। Each work has its own importance. प्रत्येक कार्य का अपना महत्व होता है। जो काम करता है वो उनके लिए, प्रत्येक कार्य का अपना अपना महत्व होता है। As community helper make our day to day work easier, we must be grateful to them. सामुदायिक सहायक के रूप में अपने दिन प्रतिदिन के काम को आसान बनाएं। क्या करना है, समूह से रह के उनको दिन प्रतिदिन अपने काम को क्या बनाना है, इजी बनाना है। हमें उनका आभारी होना चाहिए। They all deserve a respect. वे सभी सम्मान के पात्र हैं। क्या है, रेस्पेक्ट का अर्थ क्या होता है, आदर करना, सम्मान करना। वो सभी क्या है, सम्मान के, आदर के पात्र हैं।
Whenever you get our work done by these friends of society, never forget to say thank you. जब भी आप समाज के इन दोस्तों से हमारा काम करवाए, दोस्तों से किसी से भी काम करवाते हो तो उसको क्या करना चाहिए, हमेशा लास्ट में क्या बोलना चाहिए, thank you बोलना चाहिए। अगर कोई अपने लिए काम करता है और वो अपना काम हो जाता है तो क्या अपन उनको thank you नहीं बोलते? बोलते ना। जब भी आप किसी समाज से या दोस्तों से किसी से भी काम करवाते हो तो लास्ट में उनको thank you बोलना नहीं भूलें। Thank you.